एक थे राघव राम कौल काश्मीरी ब्राह्मण, जिनको गौ मांस खिलाकर मुसलमान बनाया गया था। इनके पुत्र का नाम शेख इब्राहिम था। शेख इब्राहिम के पुत्र का नाम शेख अब्दुल्ला। शेख अब्दुल्ला के पुत्र का नाम फारूक अब्दुल्ला। फारूक अब्दुल्ला के पुत्र है उमर अब्दुल्ला। ये है राघव राम कौल का अब्दुल्ला परिवार। जब तक इनकी ताकत थी कश्मीर में, इन्होंने भी लोगों के साथ वही व्यवहार किया है, वही नैरेटिव चल रहा था। डोगरा, सिंधी, कश्मीरी पंडित, वाल्मीकि समाज सबके मांस को नोच नोच कर खाया, पलायन हत्या से भरा कश्मीर के इतिहास का सत्तर साल। एक थे चितपावन ब्राह्मण, जिनका नाम तुलसी राम था। उन्होंने टीपू सुल्तान से बचने के लिए इस्लाम कबूल कर लिया था और अपने गाँव ओवैस को उन्होंने अपना सरनेम ओवैसी बना लिया। उन्हीं तुलसी राम के पुत्र का नाम अब्दुल वाहिद ओवैसी था। अब्दुल वाहिद के पुत्र का नाम सुल्तान ओवैसी था। सुल्तान ओवैसी के पुत्र का नाम सलाहुद्दीन ओवैसी था। सलाहुद्दीन ओवैसी के पुत्र का नाम असदुद्दीन ओवैसी और अकबरुद्दीन ओवैसी। और विडंबना देखिए कि ओवैसी ब्रदर जिस गोडसे से घृणा करते हैं, ये उसी समाज से है, यानी दोनों चितपावन ब्राह्मण। इनका भी यही नैरेटिव दूसरे लोगों को डराना और हर साल पंद्रह मिनट का समय मांगना। एक थे मोहम्मद अली जिन्ना जो पाकिस्तान के बाप कहे जाते थे। इनके भी बाप का नाम पुंजा लाल ठक्कर था, जो एक गुजराती हिंदू थे। ये पैसे के लिए धर्म छोड़ दिए। इनका भी वही नैरेटिव था और आज भी है। खुद तो पैसे के लिए कटोरा पकड़ लिए, दूसरों को भी पकड़ाए। भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश के लगभग सभी मुसलमानों के पूर्वज वास्तव में हिंदू ही थे, जो मुगल शासकों के भय व उनके द्वारा लोभवश मुस्लिम बन गए। आज उन्हीं की औलादें अनजाने में इस्लाम के नाम पर आतंक अथवा मारकाट कर रहे हैं। काश कि वे अपने पूर्वजों की गलती को सुधार, घर वापसी कर उनकी आत्मा को शांति पहुँचाने का कार्य करते। ईश्वर एक है तो धर्म भी एक ही होगा। सत्य शाश्वत और सनातन होता है, धर्म भी शाश्वत और सनातन होता है। धर्म के नाम पर कल या आज पैदा होने वाले मजहब, मत संप्रदाय शाश्वत नहीं, सनातन नहीं, धर्म न है, न ही हो सकते हैं। जो इन्हें ही धर्म मानते हैं, वे ऐसा अज्ञानवश मानते हैं। सत्य तो वही है जो था और रहेगा।